I am Seema Yadav from Suraj School Rewari. आज हम पढ़ेंगे पाठ चार, वाक्य। अक्षर से मिलकर बनते शब्द अर्थ एक बतलाते हैं। शब्दों से मिलकर वाक्य बने तो पूरा अर्थ बताते हैं। जैसे अक्षर से मिलकर बनते शब्द शब्द किससे मिलकर बनते हैं? अक्षर से। तो फिर वो एक अर्थ और फिर जब उनका मीनिंग निकलता है तो वो एक शब्द होते हैं, शब्द फिर उसका एक मीनिंग होता है। नेक्स्ट है शब्दों से मिलकर वाक्य बने। जब वही शब्द उन्हीं शब्दों से हम एक वाक्य बनाते हैं और फिर जब उसका एक मीनिंग निकलता है उसे हम कहते हैं वाक्य। जैसे कि वाक्य की डेफिनेशन होती है, शब्दों का सार्थक समूह वाक्य कहलाता है। शब्दों का सार्थक समूह मीन्स सार्थक कि जब हम वाक्य बनाते हैं तो उसका एक मीनिंग निकलना चाहिए। जब उसका एक मीनिंग निकलता है उस वाक्य का, उस सेंटेंस का, तो वो सार्थक समूह बन जाते हैं। फिर वो क्या कहलाते हैं? वाक्य कहलाते हैं। ठीक है, अब है वाक्य के अंग। वाक्य के दो अंग होते हैं। नंबर एक उद्देश्य, नंबर दो विधेय। नंबर एक उद्देश्य। वाक्य में जिसके बारे में कुछ कहा जाता है उसे उद्देश्य कहते हैं। जैसे देखो, वाक्य में जिसके बारे में कुछ कहा जाता है, जो हमारा एक सेंटेंस होता है, वाक्य होता है। ऊपर देखो, जैसे कि एक एग्जाम्पल यहाँ दिया हुआ है, रचित खेल रहा है, रचित खेल रहा है। अब ये क्या कह रहे हैं कि वाक्य के अंदर जिसके बारे में कुछ कहा जाता है वो उद्देश्य होता है। इसमें रचित खेल रहा है, खेलने का काम कौन कर रहा है? रचित। तो उद्देश्य कौन हुआ? रचित। ठीक है, उसी तरीके से नेक्स्ट है विधेय। वाक्य में उद्देश्य के बारे में जो कुछ कहा जाता है, जो हमारा वाक्य है उसमें जो उद्देश्य है उसके बारे में जो बात कही जा रही है वो क्या होगा? विधेय। जैसे यहाँ फॉर एग्जाम्पल, साक्षर खाना खा रहा है। अब साक्षर इसमें दिया है उद्देश्य, खाना खा रहा है विधेय हो गया, क्योंकि उद्देश्य क्या है कि वाक्य में जिसके बारे में कुछ कहा जाता है, अभी हम हमने यहाँ पर पढ़ा, वो उद्देश्य होता है। ओके, आम फलों का राजा है। अब इसमें आम क्या हो गया? उद्देश्य। फलों का राजा है विधेय।
ठीक है, नीचे देखो, उपर्युक्त वाक्यों में साक्षर और आम, ठीक है, एक वो उद्देश्य हैं क्योंकि उनके बारे में कुछ कहा जा रहा है। साक्षर के बारे में भी कहा जा रहा है कि साक्षर क्या कर रहा है, खाना खा रहा है। और आम के बारे में भी कहा जा रहा है कि आम क्या है, फलों का राजा है। तो उद्देश्य के बारे में बात कही जा रही है, इसलिए वो उद्देश्य हैं। और उनके बारे में जो कुछ कहा जा रहा है, जैसे खाना खा रहा है, एग्जाम्पल में दिया है, अक्षर साक्षर खाना खा रहा है, ठीक है। फलों का राजा है, आम फलों का राजा है, आम उद्देश्य हो गया और फलों का राजा है वो विधेय हो गया। ठीक है, उद्देश्य और विधेय समझ में आ गया। उद्देश्य क्या होता है, देखो यहाँ वाक्य में जिसके बारे में कुछ कहा जाता है, जो हमारा सेंटेंस है उस उसमें जो हमारा वाक्य है उस वाक्य में जिसके बारे में बात की जा रही है वो उद्देश्य होगा। ठीक है, और विधेय क्या होगा कि वाक्य में जो उद्देश्य है हमारा, जो उद्देश्य है हमारा उसके बारे में जो बात की जा रही है वो विधेय होगा। ठीक है, हमारा पाठ चार पूरा हो गया है और आपको समझ भी आ गया हो।